मंत्री के लड़के होने के बावजूद अगर उन्होंने पढ़ाई नहीं की तो ये कोई बहुत बड़ा पराक्रम का विषय नहीं है, ये तो शर्म की बात है। लोग तो कभी कभी परिस्थितिवश आर्थिक मजबूरी में पढ़ाई नहीं कर पाते हैं।
दो दो मुख्यमंत्री का बेटा रहा, लेकिन मैंने फर्जी डिग्री नहीं ली। मैंने जितनी पढ़ाई की उतनी ही डिग्री मैंने ली। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news4nation. ये बोल bihar के डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav के हैं। तेजस्वी यादव एक कार्यक्रम में शिरकत करते हैं और वहां पर अपनी डिग्री को लेकर लोगों के बीच ये बातें कहते हैं कि मैं दो दो मुख्यमंत्री का बेटा रहा, मैं अपनी डिग्री चाहे तो खरीद सकता था लेकिन मैंने खरीदी नहीं। Tejashwi Yadav ने कहा कि अब वो दौर खत्म हुआ, अब वो जमाना चला गया जब लोग कहते थे पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे तो होगे खराब। अब आप खेलिए कूदिए, मेडल लाइए और सरकारी नौकरी पाइए। इस बयान को लेकर जहां एक तरफ तेजस्वी यादव काफी ज्यादा सुर्खियों में रहे, तो वहीं दूसरी ओर राजनीतिक रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने तेजस्वी यादव पर निशाना साधा है। प्रशांत किशोर ने कहा है कि ये बातें तेजस्वी यादव की वैसी है जैसे खुद के मुंह पर कालिख पोतने जैसी। आप ये बता रहे हैं आम जनता को कि आप अनपढ़ हैं, आप पढ़े लिखे नहीं हैं। साथ ही साथ आप ये भी बता रहे हैं कि वो दो सीएम के बेटे रह चुके हैं और वो डिग्री नहीं लिए, यानी कि आपके ही कई लोगों ने डिग्री खरीद रखी है। bihar की एजुकेशन सिस्टम पर ये सवाल उठा रहे हैं। एक तरफ जहां प्रशांत किशोर ने कहा है कि bihar की जनता को ये समझना चाहिए कि उन्होंने जिसे चुना है, जिनकी सरकार है, उनमें कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक 10वीं पास नहीं की है, उनके पास एजुकेशन की कोई बेहतर डिग्री नहीं है और वो bihar में रहकर सरकार चला रहे हैं। bihar में राजनीतिक रणनीतिकार प्रशांत किशोर लगातार काफी ज्यादा सक्रिय है राजनीति को लेकर। एक तरफ जहां प्रशांत किशोर जन सुराज पदयात्रा पर निकले हैं, bihar के अलग अलग जिलों में जाकर लोगों से बातचीत कर रहे हैं, जनसभा को संबोधित कर रहे हैं, bihar सरकार पर निशाना साध रहे हैं। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव हो या फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो, हर एक सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है, उनकी बोलबाल जो है वो शुरू है। वहीं अब bihar के डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav को लेकर भी उन्होंने ये जवाब दिया और कहा है कि तेजस्वी यादव ने अपनी डिग्री वाले बात को कहकर वो अपने ही मुंह पर काली पोतने का वो काम कर रहे हैं। चलिए हम आपको सुनवाते हैं प्रशांत किशोर तेजस्वी यादव की डिग्री को लेकर क्या कुछ बोल रहे हैं।
अपने आप को अनपढ़ बताना, अगर इसको आप बहुत समझदारी वाली बात बताते हैं तो अपने आप दिखाता है कि मुख्यमंत्री के लड़के होने के बावजूद अगर उन्होंने पढ़ाई नहीं की तो ये कोई बहुत बड़ा पराक्रम का विषय नहीं है, ये तो शर्म की बात है।
लोग तो कभी-कभी परिस्थितिवश आर्थिक मजबूरी में पढ़ाई नहीं कर पाते हैं, लेकिन आपके पास सारी व्यवस्था होने के बाद भी अगर आपने पढ़ाई नहीं की तो ये दो बातों को दिखाता है कि या तो आप पढ़ाई की महत्ता को जीवन में समझते नहीं हैं कि पढ़ाई की कितनी बड़ी महत्ता है, या फिर आप इतने अहंकारी व्यक्ति हैं कि आपको लगता है कि हम पढ़ें चाहे न पढ़ें, हमें तो जीवन में जो मिलना है वो मिल ही जाएगा। तो ये तो अपने मुंह पर अपने कीचड़ लगाने वाली बात है।